दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc 3rd Year 5th Semester Botany के यूनिट फर्स्ट से जुड़ा हुआ टॉपिक Girdling Experiment. तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि Girdling Experiment होता क्या है, ये एक्सपेरिमेंट कैसे परफॉर्म किया जाता है और इस एक्सपेरिमेंट का रीज़न क्या है। तो कुल मिलाकर Girdling Experiment से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं उन सभी टॉपिक को हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो Girdling Experiment जो है, मैं आपको बता दूं कि ये फ्लोएम से जुड़ा हुआ एक टॉपिक है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पहले हम समझ लेते हैं कंपोजिशन ऑफ फ्लोएम सैप। तो इस टॉपिक से जुड़ा हुआ आपके एग्जाम में एक नंबर के क्वेश्चन कभी-कभी पूछे जाते हैं। तो आपको बता दें कि फ्लोएम सैप में जनरली वाटर और नॉन रिड्यूसिंग शुगर होते हैं, जैसे कि सुक्रोज और अदर शुगर। इसके अलावा कुछ हार्मोन्स होते हैं और एमिनो एसिड होते हैं। यदि हम बात करें Girdling Experiment की, तो यह एक्सपेरिमेंट सबसे पहले मालपीघी ने कंडक्ट किया था। तो उन्होंने यह एक्सपेरिमेंट क्यों किया था? क्योंकि ये जानना चाहते थे कि जो ट्रांसलोकेशन होता है फूड का, वह किस रास्ते से होता है, किस पाथवे से होता है। इसके अलावा प्लांट का कौन सा टिश्यू ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स यानी फूड के ट्रांसलोकेशन में इन्वॉल्व होता है। तो इस एक्सपेरिमेंट में कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व थे, आइए उनको हम डिटेल से डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप है, on the trunk of a tree ring of bark up to a depth of the phloem layer is carefully removed. तो उन्होंने क्या किया कि एक पौधा लिया और उस पौधे का जो तना था, उस तने का जो सबसे बार्क वाला रीजन था, यानी कि जो छाल थी, उसको रिमूव किया केयरफुली। और कहाँ तक रिमूव किया? जहाँ तक फ्लोएम लेयर था। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो प्लांट का बार्क रीजन होता है उसमें कई सारे लेयर होते हैं। सबसे पहले कॉर्क होता है, फिर कॉर्टेक्स होते हैं, उसके बाद फ्लोएम होते हैं, फिर जाइलम होते हैं। तो उन्होंने बहुत सावधानी के साथ जो पौधे की छाल थी फ्लोएम रीजन तक उसको कट किया। This narrow ring of bark consist of phloem, cortex and cork. तो ये जो बार्क था उसमें कौन-कौन से रीजन थे? फ्लोएम थे, कॉर्टेक्स थे और कॉर्क थे। जैसा कि यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, आपको दिखाई देगा कि कैसे छाल को काटा गया। और जब छाल को काटा गया है तो इस बात का ध्यान रखा गया कि तो उसमें केवल कॉर्क और फ्लोएम रीजन हो, ठीक है, क्योंकि सबसे अंदर की ओर जो रीजन होता है वो होता है जाइलम। तो हमें जाइलम को नहीं कट करना है, सिर्फ कॉर्क वाले रीजन को, कॉर्टेक्स वाले रीजन को और फ्लोएम वाले रीजन को कट करना है। After a few week the bark above the ring on the stem swell. तो कुछ हफ्तों के बाद क्या होता है कि जो छाल हम काटे हुए हैं, ठीक है, तो ऊपर वाला जो छाल है उसके ऊपर एक रिंग नुमा संरचना बन जाती है, यानी कि जो स्टेम है ऊपर का जो रिंग वाला रीजन है वह फूल जाता है और फूल कर एक रिंग नुमा संरचना बना लेता है। कुछ इस तरह आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं, कुछ इस तरह का रिंग बना रहता है, ठीक है। ये फूला हुआ पार्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। The leaves do not wilt but growth below the ring was reduce. तो जो वहाँ की पत्तियाँ होती हैं ऊपर वाली, ठीक है, वो पत्तियाँ सूखती नहीं हैं, परंतु जो ग्रोथ होता है नीचे वाले रीजन का, रिंग के नीचे वाले रीजन का, वह ग्रोथ जो होता है वो रुक जाता है। अब आपके दिमाग में ये बात चली होगी कि ये स्वेलिंग क्यों आई, यानी कि ऊपर वाला जो पार्ट है वो फूल क्यों गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो रेड वाला दिखाई दे रहा है ये जाइलम है, ठीक है। तो होता क्या है कि जब ऊपर वाले पत्तियों से भोजन बनता है, ठीक है ना, तो वह भोजन नीचे की ओर ट्रांसलोकेट होता है। तो जब नीचे की ओर ट्रांसलोकेट होता है तो यहाँ पर हमने क्या किया था कि फ्लोएम वाले रीजन को कट कर दिया था। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पौधों में जो भोजन का ट्रांसलोकेशन होता है वो फ्लोएम के थ्रू होता है। तो फ्लोएम के कट होने की वजह से वो क्या हुआ कि जो फूड मटेरियल था, ठीक है, जो न्यूट्रिएंट था, वो ऊपर ही इकट्ठा हो गया, जबकि नीचे की ओर नहीं जा पाया। तो जब ऊपर की ओर इकट्ठा हो गया तो उसकी वजह से वहाँ वाला पार्ट जो था वह स्वेल कर गया और स्वेल करके एक रिंग नुमा संरचना बना दिया। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, this swelling above the ring was due to the accumulation of nutrients in the region as the translocation of sugar and other material down to the plant was stopped whereas the upward movement of water was not affected. तो जो न्यूट्रिएंट्स थे वो तो आसानी से ट्रांसलोकेट हो पा रहे थे, ठीक है, केवल कहाँ तक हो पा रहे थे, जहाँ तक फ्लोएम वाला रीजन था। जब कट हो गया उसके नीचे नहीं हो पा रहे थे, लेकिन जो वाटर था वो आसानी से जा रहा था, उसका मूवमेंट आसानी से हो रहा था। क्यों हो रहा था? क्योंकि हमने जाइलम वाले पार्ट को कट नहीं किया था, सिर्फ हमने फ्लोएम वाले पार्ट को कट किया था। आप इस फिगर में आसानी से समझ सकते हैं, मैं आपको समझा देता हूँ कि यहाँ पर पत्तियाँ हैं, इन पत्तियों से जब फूड का फॉर्मेशन होगा तो वह फूड नीचे की हो जाएगा। तो जब वो नीचे की हो जाएगा तो हम सभी जानते हैं जो फूड मटेरियल होते हैं वो पौधों में फ्लोएम के थ्रू जाते हैं। तो यहाँ पर हमने कट लगाया हुआ है, फ्लोएम हमने यहाँ पर हटा दिया हुआ है। तो जब फूड मटेरियल नीचे जाता है तो फ्लोएम न होने की वजह से वो नीचे नहीं जा पाता, तो जितने भी फूड मटेरियल है वो यहीं पर आकर इकट्ठा हो जाते हैं, जिस कारण वहाँ वाला पार्ट जो है वो स्वेल कर गया, फूल गया, ठीक है ना। और जबकि हमने जाइलम को तो कट नहीं किया है तो वो आसानी से वो पौधा क्या करता है, वाटर को ट्रांसलोकेट करता रहता है, कंडक्ट करता रहता है, लेकिन फूड मटेरियल को वहीं तक कंडक्ट करता है जहाँ तक फ्लोएम उसको मिलता है।
This experiment prove that phloem is the tissue responsible for translocation of food in one direction that is toward the root. तो ये जो एक्सपेरिमेंट है, ये जो यह प्रूफ करता है कि पौधों में फूड का जो ट्रांसलोकेशन होता है वो केवल एक दिशा में होता है, ऊपर से नीचे की ओर, यानी कि जो पत्तियों वाले रीजन है ऊपर से नीचे रूट वाले रीजन की ओर। और कौन से टिश्यू के द्वारा होता है? होता है फ्लोएम टिश्यू के द्वारा। तो इस तरह से मेलपीघी ने Girdling Experiment के थ्रू डेमोन्स्ट्रेट किया कि जब पत्तियों में फूड मटेरियल बनते हैं तो वह फ्लोएम के थ्रू ट्रांसलोकेट होते हैं ऊपर से नीचे की ओर। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Girdling Experiment को हम Ringing Experiment भी कहते हैं। तो आपके एग्जाम में Ringing Experiment या फिर Girdling Experiment से जुड़ा हुआ कुछ भी टॉपिक आए तो आप याद रखिएगा ये फ्लोएम से जुड़ा हुआ टॉपिक है, ठीक है। और इस एक्सपेरिमेंट की थ्रू प्रूफ किया जाता है कि पौधों में फूड का ट्रांसलोकेशन फ्लोएम के थ्रू होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं फिर से कि हमारा जो 5th semester का टॉपिक है, अगर आपको पूरे उससे नोट्स और वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप हमारा 99 रुपीज़ का सब्सक्रिप्शन ले लें, जल्द से जल्द लें। जिन लोगों ने हमारा 99 का सब्सक्रिप्शन लिया होगा उनको सभी टॉपिक बॉटनी के मिलेंगे, सभी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो मिलेंगे, पीडीएफ मिलेंगे और आने वाले दिनों में उनसे रिलेटेड सॉल्व्ड क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे। तो 99 रुपीज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, मैंने चार्ज बहुत कम रखा हुआ है कि सभी स्टूडेंट इसको परचेज़ कर सकें। तो आप जल्द से जल्द इसको परचेज़ कर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का ये हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।